नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल स्पीड नेटवर्क पर। दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे EPS 95 पेंशनरों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ये हरी झंडी दिखा दी है। ये पेंशन बढ़ोतरी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने आखिरी फैसला जारी कर दिया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अब इन लोगों को पेंशन पूरी मिलना स्टार्ट हो चुकी है, अब इनके सीधे खाते में पेंशन आने वाली है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारी मुसीबतें आने वाली है आपके साथ। EPS 95 पेंशनरों को काफ़ी सारी मुसीबतें झेलनी पड़ेगी। वो क्या है क्या नहीं, इस वीडियो के अंदर सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत यूजफुल होने वाला है, तो इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखें। और मैं हमेशा आपको कहता हूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आप लाइक करें। लाइक सब्सक्राइब से नहीं तो आपके पैसे लगता है, नहीं मेरे लगते हैं। इससे सिर्फ मोटिवेट होता है कि भाई लाइक मिल रहे हैं, अच्छा वीडियो है और हम पेंशनर आपको सपोर्ट कर रहे हैं। ये सिर्फ ये होता है कि सरकार को जो भी अधिकारी है वीडियो देखें, जो भी है न्यूज़ को देखें, तो उनको ऐसे पता लगना चाहिए कि वास्तव में ये लोग सब इकट्ठे हैं, ये एकजुट है, ये हमेशा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं। इसलिए इस वीडियो को आप लाइक कर दें। दोस्तों, EPS 95 पेंशनरों के लिए पेंशन बढ़ोतरी को लेकर के देखिए, पीछे कई दिनों पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह नहीं कहा कि अब इन पेंशनरों को पेंशन पचहत्तर सौ प्लस डीए मिलेगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो सत्यासी साल से ऊपर हो गए हैं उनको अब पेंशन ज़्यादा बढ़ोतरी होकर के मिलनी चाहिए, पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा मिलनी चाहिए। हालांकि हाँ, सुप्रीम कोर्ट से ये फैसला आ गया, लेकिन इसमें सरकार इन EPS 95 पेंशनरों के अकाउंट में ये पेंशन नहीं डाल रही है। ये पेंशन इनके अकाउंट में कब तक आएगी ये हम पूछना चाहते हैं। और काफ़ी सारे पेंशनर और एनएससी की जो टीम के सदस्य हैं वो काफ़ी सारे कार्यालय में, दफ्तर में जाते हैं, तो उनको कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो सही है, आ चुका है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, इतने रुपए पेंशन मिले मिलने वाली है, लेकिन सरकार इस पर कोई अहम अमल फैसला नहीं ले रही है, कोई आदेश जारी नहीं कर रही है। जब तक सरकार इस पर एक्शन नहीं लेगी तब तक ये पेंशन है जो नहीं मिलने वाली है। दोस्तों, EPS 95 पेंशनरों को ये धोखे पर धोखे, धोखे पर धोखे होते जा रहे हैं, लेकिन इस, इस सरकार को ये बताना होगा कि आने वाले टाइम में चुनावी चुनाव टाइम आ रहा है और इस टाइम में अगर इन EPS 95 पेंशनरों के अगर पेंशन बढ़ोतरी नहीं हुई, इसका अगर योगदान दिया हुआ योगदान के अनुसार इनको पेंशन अगर नहीं मिली तो सरकार के लिए बहुत बड़ी ये, ये एक नुकसान हो सकता है। मैं हमेशा बताता हूँ, EPS 95 पेंशनरों के लिए हमेशा वीडियो बनाता रहता हूँ, हमेशा कुछ ना कुछ नई जो टॉपिक होता है वो लेकर के आता रहता हूँ, मैं आपको जानकारी देता रहता हूँ। लेकिन अब ऐसा कहा जा रहा है कि सरकार इसके ऊपर ध्यान दे रही है और जो पीछे जो सत्यासी साल, अस्सी साल के थे, उन लोगों को पेंशन नहीं मिल रही थी। उन लोगों को एक बार रोका गया आदेश के अनुसार कि इनको एक बार रोका जाए, इनकी पेंशन बढ़ोतरी नहीं की जाए। बाकी सारे जितने पेंशनर इसके योगदान है, उन सभी की पेंशन बढ़ोतरी करेंगे। इतने दिन ये था कि अस्सी साल से ऊपर होने के बाद में इनको पूरी बढ़ोतरी पेंशन मिलेगी, लेकिन अब क्या जा रहा है कि इन सभी को पेंशन बढ़ोतरी होकर के मिलेगी। देखते हैं मई महीने से इन्हें पेंशन मिलती है या फिर नहीं, क्या रहने वाला आगे का एजेंडा, क्या नहीं, क्या किस प्रकार से आंकड़े आने वाले, सारी जानकारी मैं बताता रहूँगा। आप वीडियो को लाइक करें, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। मैं हमेशा सही और सटीक जानकारी लेकर के आता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।